है आपको डेली बेसिस पर, ठीक है, डेली बेसिस पर करना क्या होगा आपको, अ, कोई भी छोटा सा एक पैसेज या न्यूज़पेपर कुछ भी पढ़ने होंगे, है ना, डेली बेसिस पे। आपकी रीडिंग स्किल जब अच्छी हो जाएगी आप क्लोज टेस्ट अच्छा से कर पाओगे। और हाँ, कुछ यहाँ पे, अ, ट्रिक की अगर मैं बात करूँ भी तो आप ट्रिक के तौर पे आप ग्रामर का जो बेसिक रूल है वो आप, है ना, ध्यान में रखेंगे, बस विद इन सेकंड होगा। तो देखिए एक छोटा सा क्लोज टेस्ट कहिए या फिर पैसेज कहिए, जो कि, अ, पहले क्लोज टेस्ट या फिर पैसेज को बनाने से पहले एक बार पूरे अच्छे से इसको रीड करेंगे बहुत तेज़ी से, ठीक है। जैसे यहाँ पे the, uh, there was screaming and shouting everywhere, देखिए वॉज से पता चल रहा है कि इस पूरे के, अ, पूरा ये क्या है, ये पास्ट में है ना, पूरा एक पैसेज पास्ट में है। आप कहीं भी नज़र डालेंगे ये सभी जगह पास्ट में है, ठीक है। देख सकते हैं हैड लगा हुआ है यहाँ पे, है ना। इस तरह से बहुत सारा जगह आप वोकअप देख रहे हैं, ठीक है। ये सभी क्या है, हैड देख रहे हैं, सब क्या है पास्ट में, वॉज देख रहे हैं, स्टार्टेड देख रहे हैं ना। तो इस तरह से आपको तो पहले ही चीज़ समझ में आना चाहिए कि सेंटेंस जो है वो किस फॉर्म में से, प्रेजेंट में है, पास्ट में, फ्यूचर में, तो पता चल गया कि पास्ट में, ठीक है। अब जल्दी जल्दी रीड करेंगे। There was screaming and shouting everywhere, ठीक है। Uh, there was screaming and shouting everywhere, the ground was shaking and people dash running all around. Screaming loudly, I dash. On hearing me, my mother also woke up. She came running and held me tight. It was the same bad dream. It dash more than 6 years now, uh, since the earthquake. But in my sleep, I still feel the earth shaking and trembling. I am Jama. I live in Kutch area of Gujarat. I was 11 years old when there was an earthquake. It was 26 years, uh, 26 January 2001. Everyone from the village, children and old people had dash on the ground of the school to watch the parade on TV dash. Uh, on TV, dash the ground was shaking, people were scared and starting, uh, started running, जन, started, uh, running, ठीक, uh, उसके बाद क्या है, चलो ठीक है, started running here and there, है ना। कुछ यहाँ पे सेंटेंस का इस भाग यहाँ पे लिख दिया हूँ, ठीक है। चलिए, तो कहने मतलब क्या हुआ था कि बहुत स्क्रीमिंग हो रहा था, शाउटिंग हो रहा था सभी जगह, ग्राउंड जो है शेकिंग हो रहा था, पीपल इधर उधर भाग रहे थे, चिल्लाते हुए मैंने क्या किया, ऑन हियरिंग ये सुनकर मेरी माँ भी उठ गई, शी केम रनिंग, वो मेरे पास आती है और मुझे कस के पकड़ लेती। It was same bad dream, और ये बिल्कुल बेकार का सपना था, है ना। It dash more than 6 years now since the earthquake, अभी आज से 6 साल पहले जो अर्थक्वेक हुआ था उसको आज भी क्या किया जा सकता है। बट इन माई स्लीप, लेकिन मेरे स्लीप में, मेरे नींद में I still feel earthquake shaking, और अभी भी लग रहा है कि अर्थक्वेक, अभी भी लग रहा है कि अर्थक्वेक हो रहा है, एंड ट्रेमलिंग, और ये कपाने वाला था, है ना। आई एम जामा, मेरा जाशमा, आई एम जाशमा, मेरा नाम Jashma, I live in Kutch area of Gujarat, मैं गुजरात के कच्छ में रहता हूँ, रह-, रहता हूँ। I was 11 years old, मैं 11 साल का हूँ। When there and when there was an earthquake, जब अर्थक्वेक आया था, इट वाज 26 जनवरी दो हज़ार एक, टू थाउजेंड वन, छब्बीस जनवरी 2001 का वो दिन था। एवरी वन फ्रॉम विलेज, सभी लोग गाँव से children and people had dash on the ground of the school, school के ग्राउंड में गए हुए थे परेड देखने के लिए टीवी पर। Dash ground was shaking, ground shake होने लगा, people were scared and started running here and there. और, अ, क्या हुआ कि यहाँ पे कि लोग चीखने चिल्लाने लगे और इधर उधर भागने लगे। तो कुल मिलाकर एक, एक पूरे पैसेज में ये पता चलता है कि एक घटना कहीं ना कहीं सारे के सारे क्या है, अर्थ क्वेक आया था उस पर आधारित है ना, ये अर्थ क्वेक पर आया हुआ एक घटना है जिस पर आधारित है। तो चलिए यहाँ पे फिलर्स देखेंगे। There was screaming and shouting everywhere, चारों तरफ कोलाहल, शोरगुल, चीख पुकार हो रही थी। The ground was shaking, क्यों? क्योंकि ग्राउंड क्या हो रहा था, हिल रहा था, धरती हिल रही थी। People dash running all around, है ना, और लोग क्या कर रहे थे, इधर उधर भाग रहे थे। तो देखिए अब यहाँ पे इस तो होगा नहीं क्योंकि प्रेजेंट में बात हो नहीं रहा है। अब यहाँ पे जब भी होगा तो देख रहे हैं वॉज से पता चला कि ये पास्ट में है। चीज़ें अगर पास्ट में है तो हम क्या करेंगे, फिल को भी तो पास्ट में करेंगे, फिलर को भी पास्ट में रखेंगे, है ना। The ground was shaking and people, people के साथ क्या लगता है, पीपुल के साथ हम क्या लगाते हैं, प्लूरल लगाते हैं ना, तो प्लूरल के सेंस में क्या होगा आपका, वर होगा। मीन्स कि सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा कि there was screaming and shouting everywhere, the ground was shaking and people were running all around. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि स्क्रीमिंग लाउडली आई डैश, चीखते हुए मैं क्या किया, गेटिंग अप नहीं, प्रेजेंट में नहीं, वेकअप नहीं, गेटअप नहीं, गॉट अप, क्योंकि पास्ट में बात हो रही थी तो पास्ट के लिए तो हम गॉट का यूज़ करते हैं ना। तो चीखते हुए मैंने उठा, ऑन हियरिंग मी, और ये सुनकर मेरी माँ भी जग गई। She came running and held me tight, और वो दौड़ के मेरे पास आती है और मुझे पकड़ लेती है कसकर, है ना। It was the what, it was the, it was, it was the same bad dream, और ये वही बेकार या ब-, ये वही बुरा सपना था, है ना, जो कभी घटा था। It dash more than six years now since the earthquake. अब देखिए यहाँ पे, अब आपको मैंने बताया कि सभी तो सेंटेंस पास्ट में है, तो पास्ट के लिए तो हम क्या करते हैं, have been, a, past के लिए तो हम क्या करते हैं, have been तो लगाते नहीं है, विल भी तो होगा नहीं, है ना, हैड बीन या हैड बीन होना चाहिए, लेकिन नहीं, हैड बीन भी नहीं होगा, होगा हैज़ बीन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सेंटेंस में देख रहे हैं, यहाँ पे नाउ लिखा हुआ है। नाउ से क्या पता चलता है कि जो पस, जो हैज़ बीन ये बताता है, ठीक है, हैज़ बीन ये बताता है कि जो घटना पहले घटी थी वो उसका इफेक्ट वर्तमान में या प्रेजेंट में महसूस किया जा सकता है। इसका मतलब कि जो घटना, जो घटना जो हुआ था, जो एक्शन है, एक्शन जो पास्ट में हुआ था, can be felt, है ना, can be felt in present. तो ऐसे इन द सेंस आप यहाँ पे क्या करेंगे, हैज़ बीन का यूज़ करेंगे, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हैज़ बीन, है ना।
It has been more than six years now since the earthquake आज से छः साल पहले ये घटना अर्थक्वेक की हुई थी, ठीक है। तो उसका जो, उसका इफ़ेक्ट है, क्योंकि वो ड्रीम में बच्चा अभी भी उस चीज़ को महसूस कर रहा है, तो ये बात यहाँ पे आप पास्ट में नहीं, एक प्रेजेंट में उस घटना को बता रहे हैं ना। तो यहाँ पे सिर्फ हैज़ बीन का यूज़ होगा, ठीक है। चलिए फिर होता क्या है, आगे बढ़ेंगे। यहाँ तक तो हो गया। हम्म I was eleven years old when there was an earthquake, यहाँ तो हो, हो गया था, है ना। It was twenty six January two thousand one, या छब्बीस जनवरी दो हज़ार एक का दिन था। Every one from village, every one सभी लोग गांव से, बच्चे हो बूढ़े हो, had dash on the ground, had dash and ground jump तो होगा नहीं, रनिंग होगा नहीं, आइसोलेटेड नहीं, अलग अलग नहीं हो रहे थे, बल्कि हुआ क्या कि every one from the village children and people had dash on the ground of the school to watch parade on TV. TV पे देखने के लिए क्या करते हैं, वहाँ पे कोई जंप करके जाते नहीं, रनिंग करके जाते नहीं, आइसोलेटेड नहीं, बल्कि गैदर हुए हैं, इकट्ठा हुए हैं ना, इकट्ठा हुए वहाँ पे, इकट्ठा सभी लोग हुए। क्यों? वहाँ पे जो भी, यहाँ पे जो फंक्शन चल रहा था, जो परेड का फंक्शन टीवी पे दिखाया जाता है, उसको देखने के लिए सभी बच्चे बूढ़े स्कूल के ग्राउंड में इकट्ठे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे गैदर इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर आगे कह रहा है क्या, dash the ground was shaking. अब ग्राउंड, अब सभी बच्चे आ गए हैं, बूढ़े आ गए हैं, ग्राउंड पे वहाँ पे बैठे हैं और टीवी पे परेड देख रहे हैं। तभी क्या होता है, द ग्राउंड वाज शेकिंग. तो कंटिन्यूसली तो होगा नहीं, फास्टली तो होगा नहीं, स्लोली, सडनली, अचानक द ग्राउंड वाज शेकिंग, अचानक क्या होता है, ग्राउंड जो धरती कांपने लगती है। पीपल वर स्केयर्ड, लोग डर जाते हैं और स्टार्टेड रनिंग और भागने लगते हैं here and there, है ना। तो देखिए गाइस, इस तरह से आप क्लोज टेस्ट को विद इन, ठीक है, विद इन टू मिनट्स, ठीक है, टू मिनट्स में आप फाइव मार्क्स गेन कर सकते हैं। तो मैं जिस तरह से आपको मैं बताया कि आपको क्या है, डेली बेसिस पर, डेली बेसिस पर क्या करना होगा, दो से तीन आप पैसेज करें, ठीक है। आप क्या करें, आप क्या कर सकते हैं, एडिटोरियल, एडिटोरियल आप डेली बेसिस पे थोड़ा पढ़ें, ठीक है, एडिटोरियल पढ़ें। इससे क्या होगा, आपकी रीडिंग स्किल अच्छी होगी। रीडिंग स्किल अच्छी होने से आपका क्लोज टेस्ट जैसा, पैसेज जैसा जो आपको बनाने में परेशानी होता है वो नहीं होगा। अब इसमें कोई ट्रिक नहीं होगा। अगर ट्रिक की अगर हम बात करते हैं तो ट्रिक के सेंस में आप क्या करेंगे, आप जितने भी बेसिक ग्रामर है, ठीक है, आप बेसिक ग्रामर को एकदम कंठस्थ याद रखेंगे। पहला चीज़ ये ग्रामर तो आपको पॉकेट में होना चाहिए। दूसरा आपको रीडिंग स्किल के लिए आपका एडिटोरियल है, पैसेज है, क्लोज टेस्ट है, आप किसी भी बुक से, कोई भी पेपर से आप कंटिन्यू सिर्फ आप समय देंगे ना, हर दिन आधे घंटे से एक घंटे समय देते हैं, आपकी रीडिंग स्किल अच्छे होने के साथ साथ आपके ग्रामर अच्छे होने के साथ साथ आपको इस तरह के इंग्लिश में कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएंगे और हंड्रेड परसेंट मार्क्स गेन होंगे गाइस। तो इस तरह के मैं डेली आपको हर टॉपिक पर, ठीक है, सभी टॉपिक पे मैं एक वीडियो में डेली एक से दो वीडियो में लाता रहूँगा, आप लोग को हेल्प करता रहूँगा, आपकी इंग्लिश बढ़िया होगा, ये इस बात का मैं पूरा पूरा आप लोग को प्रॉमिस करता हूँ, ठीक है। तो वीडियो देखने के बाद आप लोग कमेंट करके बताना वीडियो कैसे लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। Thank you very much.